हलो दोस्तों आज में लेकर आई हूं मटर की बहुती टेस्टी और बहुती असान जटपट बनने वाला नास्ता इसे हमने केवल दो चीजों से मिला कर बनाया है यह नास्ता बहुती ईजी और बहुती टेस्टी भी है क्योंकि इसे हमने सिर्फ केवल एक चमस तेल में ही बनाय नास्तिक बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक मटर लिए यह फ्रेश मटर आप चाहे तो फ्रोजन भी ले सकते हैं, सबसे पहले इन मट्रों को हम उबाल लेंगे इसे खुले वरतन में ही उबाले कूकर में ना उबाले वरने इसका छिलका जो है अलब हो जाएगा इसे हम 5 मिनिट के लिए धक कर पका लेंगे 5 मिनिट बाद इसे हम चेक कर लेंगे अब देखिए 5 मिनिट हो चुके इसे हम चेक क पकाना है अब मैं इसे एक मटर आपको दिखा के दिखा रही हूं यह देखिए मटर जो है कितने अच्छे से सौफ्ट हो गया है दब रहा है अभी जहां पर हम गैस का फ्लेम आफ कर देंगे और मटर को हम 5-6 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे देखिए 10 मिनट हो चुके हैं मटर के दाने जो है ठंडे हो गया है अब इसका एक बढ़िया सा पेस्ट तयार कर लेंगे इसके लिए हम एक ग्राइंडर का जार लेंगे और सारे मटर को उसमें हम लट लेंगे नास्ते को और भी चटपटा और बहुत ही स्वाइस्ट बनाने के लिए दो हरी इसमें पानी का इस्तमाल कर सकते हैं चलते हैं इसमें और भी चीज एड़ करने की तरफ तो एक बड़ा से मिक्सल बाउन लिया है और उसमें हम मटर के पेस्ट को प्लट लेंगे और अब इसके साथ ही हम लेंगे एक कप सूजी यहाँ पर आप मेजरमेंट को ध्यान में रेसिपी आप बना के तयार कर सकते हैं अब इसमें हम साथ ही में डालेंगे थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे और एक बड़ी असा घूल तयार कर लेंगे जैसा हम इडली का घूल तयार करते हैं उसी परकार हम इसका भी घूल तयार कर लेंगे आप देख सकते हैं बैटर थ पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि जो वीडियो को नौटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे और मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें और जाद से जाद शेयर करें बातों ही बातों में हमारा बैटा जो है रेडी हो गया है अब हम इसे आदे घंटे के लिए ढखकर रख देंगे और आदे घंटे बाद इसे हम चेक कर लेंगे अब आदे घंटे बाद मैंने आपर इडली का मोल्ड लिया है अब इसमें हम थोड़ा सा तेल लगा के इसे अच्छे से ग्रिस कर लेंगे ऐसा करना बहुत जरूरी होता है नहीं तो वरना बाद में डिमोल्ड करते समय बहुत दिक्कत होता है इडली इसमें चिपक जाती है और तूट जाती है इसलिए कोई भी मोल्ड यूज़ करें चोटा या बड़ा तो उसे ग्रिस करना बहुत ही ज़रूरी है इस तरह से सारा मोल्ड मैंने ग्रिस कर लिया है अब हम बैटर को भी देख लेते हैं ये देखे बैटर जो है हमारा बहुत ही अच्छे से फूल गया है अब इसे हम अच्छे से थोड़ा सा mix कर लेंगे बैटर जो है, हमें न ज्यादा गाड़ा रखना है और नहीं ज्यादा पतला करना है बैटर की ठिकने समय इसी तरह रखनी है अगर बैटर आपको ज्यादा गाड़ा लगे तो इसमें आप थोड़ा सा पानी और डाल के एड़ करके मिला लीजे अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ थोड़ा सा स्वाद अनसा नमक आदी छोटी चम्मच और इसे भी डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इसमें अब हमारा यह बैटर दो बैच के लिए है तो इसे हम दो बाट में डिवाइड कर लेंगे क्योंकि इसमें फर्मेंटेशन के लिए जो इनो डालेंगे उसको दो बार में डालना पड़ता है अधर्वाज इसका एक्टिवेशन खतम हो जाता है बचवे बैटर में हम आधे छोटी चमच इनो एट कर लेंगे और बिल्कुल एक बुन पाइन डालकर इसके उपर अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप देखेंगे आपका बैटर जो है अच्छे से फूलने लगेगा आप देख सकते हैं इसमें एक्टिवेशन शुरू हो गया है आप इसे हम तुरंधी मोल्ड में डालना शुरू कर देंगे दोस्तों अगर आपके पास इनो या फिन नॉर्मल फ्रूट सॉल्ट ना हो तो आप इसके जगा सोडा खाने वाला मिठा सोडा भी उसकर सकते हैं ये दोनों ही चीज एक सा काम करती हैं जो भी चीज आपके पास अबिलेबल हो उसे आप यूस कर सकते हैं आप ये इटली बना सकते हैं बैटर जो है आप थोड़ा ही फिल करें ज्यादा फिल ना करें क्योंकि ये फूलने के बाद दो गुना हो जाता है दूसरी तरफ हमने गैस पर कूकर में थोड़ा सा पानी भर कर गर्म होने के लिए रख दिया था जब पानी अच्छे से बॉल होने लगे तब हम इस स्टेंड को कूकर में डाल देंगे और धकन लगाके अच्छे से बन कर देंगे आप जब कभी भी कूकर में इडली या फिल ढूकला बना रहे होते हैं तो इसका वेट यानि सीटी जो हमें निकाल लेना होता है जिससे कि इसमें प्रेसर ना आए 10-15 मिनट इसे हम लो फिलेम पर पका कर अंधी निकाल लो सोब लेंगे 10-15 मिनट बाद यिसे हम चेक कर लेंगे यहां पर मैं तुट्फिय्क से चैक कर रही हैं आप चाहें जापो से भी चैक कर सकते हैं आप यह सकते हैं तुट्फिक जह है कितना क्लीन आया है अगर यह क्लीन ना आय है तो आप इसे पांस जालता भी नहीं है 15 मिनिट हो गया है और आप हमारा नास्ता जाए ठंडा हो गया तब इसे हम डिमोल्ड कर लेंगे अब यह देखिए मैं एक निकाल के दिखा रही हूं यह देखिए कितना आसानी से निकल गया है और बहुती सौफ्ट और बहुती बढ़िया बनाए इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे इस तरह आप सारे नास्ते को निकालकर एक प्लेट में रख लीजिए अब यह देखिए देखने में कितना सुंदर लग रहा है अब चलते हैं फ्राइ करने की तरफ अब इसके लिए कड़ाए में दो बड़े चमच रिफाइन और डालेंगे य फ्राइं और षाओ बंड़ेता है उसे में डाल extrema उसे हम इसमें डाल लेगे और इसे अच्छे से चलाते होए लगाताः फ्राइट कर लेंगे फ्रेम uh loops गह नो हम रखेंगे बलकुल लो और इसे अच्छे से चलाण चला कर भून लेंगे जिसके की हमारे इटली तलह में लगे भी ना और चिपके भी ना लो फ्लेम पर ही यह हमारा नास्ता भुनकर बढ़िया और कुरकुरा बनकर तयार हो जाएगा अब इसमें हम थोड़े से मसाले डालेंगे आदे छोटी चम्मच चाट मसाला आदे छोटी चम्मच पावाजी मसाला और इन सभी को डालकर अच्छे से भून लेंगे आप देख रहे होंगे कि सारी चीजे इसमें अच्छे से मिक्स हो गई है इसे लगवक्त साथ से आट मिनिट के लिए लो फ्लेम पर भून लेंगे यह देखिए नास्ता बनकर त्यार हो गया है आप इसे किसी भी चीज के साथ साथ कीजिए और खाइए एंजोई कीजिए अब मिलते हम नेक्स रेडियो में अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी वाप को अच्छे लगई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा बाइब बाइब